Hi guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपके बालों को बिना एक रुपए खर्च किए हुए लंबा, काला, घना और मजबूत बनाएगा। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे साथ पक्का से जुड़ जाइएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कुछ ऐसे एक्वा प्रेशर पॉइंट्स। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि एक्वा प्रेशर पॉइंट्स आखिर होते क्या है। तो हमारे बॉडी में कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं, कुछ ऐसे ब्लड वेसल्स जहाँ जहाँ पे कि आपकी रक्त की धमनियाँ आकर के जुड़ती है, वहाँ पर कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं, उनमें इतना ज़्यादा पावर होता है कि वो आपकी बॉडी की सारी बीमारियों को चुटकियों में ख़त्म कर सकता है, बिना कोई दवाई के, बिना कोई झंझट के। तो अब आप लोगों को मैं एक बात बना बताना चाहूँगी कि आखिर ये एक्वा प्रेशर पॉइंट है क्या। तो एक्वा प्रेशर पॉइंट एक बहुत ही पुरानी टेक्निक है जिससे कि आप बहुत सी बीमारियों से लड़ सकते हो। उसी में आता है हमारा hair fall, hair loss की समस्या, हेयर ब्लाइंडनेस की समस्या, या फिर आप चाह रहे हो कि आपकी हेयर जल्दी से बढ़ नहीं रही है। तो आज मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे एक्वा प्रेशर पॉइंट शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपके स्कैल्प के ब्लाइंडनेस को कम करेगा, जो नए नए हेयर ग्रोथ है उसे लाएगा। अगर आपको hair fall, हेयर थिनिंग की समस्या है तो उसे भी खत्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर टेक्निक है।
आज का जो फर्स्ट प्रेशर पॉइंट है वो आपके हाथों के बीच में होगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि कलाई के पास से 8 उंगली नीचे चले जाना है, जैसे कि मैं यहाँ पे जा रही हूँ, और जो आपके छोटी उंगली के नीचे पॉइंट आएगी वही है आपका प्रेशर पॉइंट। ये आपका one of the best acupressure point है जो आपके हेयर ग्रोथ को इफेक्टिवली बूस्ट करेगी, हेयर ग्रोथ को इंक्रीज करेगी। इस पॉइंट को आपको कम से कम 8 से 9 बार प्रेस करना है। दिन भर में आपको इसे कम से कम 24 से 25 बार प्रेस कर लेना है और इसे आप कभी भी कहीं भी उठ के, बैठ के, सो के कैसे भी प्रेस कर सकते हो। इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि इसे आपको खाली पेट करना है, सुबह में करना है, शाम में करना है। जब भी आपको टाइम मिल जाए तब आप इस पॉइंट को प्रेस कर सकते हो। जो सेकंड एक्वा प्रेशर पॉइंट है वो आपके कॉलर बोन के पास आती है। तो इसके लिए आपको तीनों बड़ी उंगलियों को लेना है और जहाँ पर आपकी शोल्डर ब्लेड और आपका स्पाइन आके जुड़ता है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में भी दिखाया है, वहाँ पर आपको तीनों बड़ी उंगलियों से कम से कम तीन से चार मिनट के लिए प्रेस करते रहना है। जब आप इस प्रेशर पॉइंट को प्रेस करते हो तो आपको एक सेंस ऑफ रिलीफ महसूस होगी और साथ ही साथ इस प्रेशर पॉइंट को प्रेस करने से आपकी पूरी बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट हो जाएगा, आपकी जो भी स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन की कमी है वो भी इंक्रीज़ होने लगेगी। और ये एक्वाप्रेशर पॉइंट मैन और वोमेन दोनों ट्राई कर सकते हैं, दोनों के लिए उतना ही इफेक्टिव है। और इस पॉइंट को आप प्रेस करते टाइम एक बार ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे आपको अच्छे से जोड़ लगा के थोड़ा सा प्रेस करना है, क्योंकि यहाँ पर का जो पॉइंट होता है वो काफ़ी अंदर में होता है। हेयर ग्रोथ के लिए थर्ड प्रेशर पॉइंट है नेल रबिंग। जब आप अपने नेल को 10 मिनट के लिए रब करते हो तो आपके नेल में फ्रिक्शन पैदा होती है और वो फ्रिक्शन आपके बॉडी के, आपकी जो स्कैल्प होती है उसका ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट करती है। और साथ ही साथ आपको एक बात ध्यान देना है कि आपको अपना अंगूठा रब नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ आपको चार उंगलियां रब करनी है। अगर आप मेन हो तो आप अंगूठा भी रब कर सकते हो। ये वाला जो प्रेशर पॉइंट है आपके हेयर ग्रोथ के लिए, आपके hair loss के लिए बहुत ही अच्छा इफेक्टिव और कारगर प्रेशर पॉइंट है।
मैंने आपको बहुत सारे एक्वाप्रेशर पॉइंट्स बता दिए हैं। अगर आप इसे नियमित रूप से रोज करते हो, पाँच पाँच मिनट, दस दस मिनट, जितना मैंने आपको टाइम दिया है उतना करते हो, तो मैं श्योर हूँ कि आपके hair fall से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं हैं, अगर आपके हेयर में डैंड्रफ है उससे बाल झड़ रहे हैं, या फिर आपकी कोई डिजीज है उससे बाल झड़ रहे हैं, या फिर आपको बहुत ही ज़्यादा हेयर थिनिंग की समस्या है, या फिर आपका ऐसा लगता है कि आपकी हेयर बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं कर रही है, तो इन सारी चीज़ों से आप निजात पा सकते हो सिर्फ और सिर्फ एक्वा प्रेशर पॉइंट को प्रेस करके। तो I hope कि आपको आज का ये वाला वीडियो बहुत पसंद आया है। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ आप लोगों के साथ इसी तरीके के एक और बेहतरीन एपिसोड में। तब तक खुद से प्यार करिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching video till then, bye bye.